गुड इवनिंग फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि आज हम आज मैं आपको फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप का एक टॉपिक करवाने वाला हूँ, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा डाउट्स रहते हैं, उनको क्लैरिटी नहीं रहती है इस टॉपिक की। सो आज जो ये एक वीडियो देख लेगा उसको कभी भी वो वाला कंसेप्ट टफ नहीं लगने वाला। अगर कभी भी कोई भी एग्ज़ाम में इसका क्वेश्चन आ जाएगा तो वो उस स्टूडेंट के लिए और उस कैंडिडेट के लिए इतना आसानी से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते। इसलिए मैं आपको एक एक छोटे छोटे कंसेप्ट क्लियर करवाऊंगा इसके टॉपिक के रिलेटेड। सो जैसे मैंने आपको बताया था फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप फर्म का हमने एक टॉपिक चुना है, that is called as a interest on partners drawing. Partner की ड्राइंग का इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ये क्लास ट्वेल्थ टर्म वन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड बहुत सारे हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, जैसे JKSSB finance account assistant है, जैसे हमारा और भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं जिसमें ये टॉपिक आता है, तो उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा अगर ये वीडियोस देखते रहेंगे। आज ये एक पार्ट है इसका छोटा सा, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा बड़ा है और पूरा ब्रीफ क्लैरिटी करने के लिए इसको दो तीन मेरी वीडियोस आएंगे, उस आपको वो देखना पड़ेंगे अगर आपको क्लैरिटी लेनी है इसके रिगार्डिंग। सो स्टार्ट करते हैं हम। सी पहले सबसे पहले ड्राइंग चीज़ क्या होती है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को तो पता ही नहीं है कि ड्राइंग होता क्या है। इंटरेस्ट तो बात छोड़ ही दो, इंटरेस्ट कैलकुलेशन की बात छोड़ देते हैं हम। पहले हम बात करते हैं ड्राइंग होता क्या है। एक्चुअली ड्राइंग होता क्या है, amount withdrawn in cash और kind by the partner for their personal use. देखो हमारे बिजनेस में कौन होता है, प्रोप्राइटर। प्रोप्राइटर वो होता है जो बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करता है, जो बिजनेस का ऑनर होता है, जो बिजनेस में पैसा लगाता है बिजनेस करने के लिए कि आने वाले टाइम में जब मैं बिजनेस में पैसा लगा रहा हूँ, आने वाले टाइम में प्रॉफिट होगा, उस प्रॉफिट को मैं यूज़ करूँगा अपनी डे टू डे लाइफ में यूटिलाइज करूँगा। सो इस तरीके से देखो होता क्या है, जो हमारा बिजनेस होता है और बिजनेस का जो ऑनर होता है, इन दोनों में सेपरेट लीगल एंटिटीज होती हैं। इसका मतलब कि जो बिजनेस है उसकी अलग अपनी ज़िंदगी है और जो ऑनर है उसकी अपनी अलग ज़िंदगी है, और दोनों के ट्रांजैक्शंस को अलग तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है। इसलिए जब भी कोई पार्टनर बिजनेस से ड्राइंग करेगा, मीन्स कुछ पैसा निकलवाएगा या फिर कुछ सामान लेके चला जाएगा, उस उस पे हम एक इंटरेस्ट इम्पोज करते हैं कि आप ये पैसा निकलवा के लेके जा रहे हो, इस पे आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। बट उससे पहले आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें देखनी कि ड्राइंग भी दो टाइप की होती हैं। बड़े ज़्यादा बच्चों को तो बड़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन आपको चेक करता है आपकी पूरी कंसेप्चुअल नॉलेज, और कंसेप्चुअल नॉलेज लेने के लिए आपको डीपली कंसेप्ट्स को पढ़ना बड़ा ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैं पहले आपको समझाऊंगा, drawings are of two types. One is drawing against capital and another one is drawing against profit. दो टाइप की आपकी ड्राइंग्स होती हैं। एक होती है ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल, कि जो बिजनेस के ऑनर ने बिजनेस में कैपिटल लगाई है, जो पहली बार पैसा लगाया था बिजनेस स्टार्ट करते समय, अगर वो उसमें से कोई पार्ट निकाल के लेके जाता है तो हम उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे, क्योंकि वो उसी का पैसा है। Because जो कैपिटल उसने इन्वेस्ट की है वो उसी की अमाउंट है, इसलिए drawing against capital means withdrawal of capital. Drawing against capital is debited to partner capital account. वो बोलता है आपको करना क्या है, अगर वो ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल करता है तो आपको सिंपली उसकी कैपिटल को रिड्यूस कर देना है। फॉर एग्जांपल अगर एक लाख रुपए से उसने बिजनेस स्टार्ट किया था, अगर वो twenty thousand as a drawing withdrawn कर लेता है अगेंस्ट कैपिटल, तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड लेस करके उसका एट्टी थाउजेंड अमाउंट बिजनेस में शो कर देना है एज अ कैपिटल। आपको कोई भी अमाउंट शो उसका चार्ज नहीं करना, कोई भी इंटरेस्ट उससे नहीं लेना। ये बात याद रखोगे। अगर एमसीक्यू में क्वेश्चन आएगा drawing against capital, so calculate the interest on drawing, तो उस समय अगर ऑप्शंस आएंगी एट परसेंट, सिक्स परसेंट, ये अमाउंट है, वो अमाउंट है, एक में लिखा होगा none of the above, no charge against capital, ऐसा ऑप्शन लिखा होगा। आपको ध्यान से देखना है और आपको वही सिलेक्शन कर लेना है कि अगेंस्ट कैपिटल पे कोई भी इंटरेस्ट हम चार्ज कर ही नहीं सकते। बहुत इंपॉर्टेंट। सेकंड, जिसका टॉपिक स्टार्ट होता है इंटरेस्ट ऑन partner's Drawings का, वो ड्राइंग कैसी होती है, ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट। जब हम प्रॉफिट के अगेंस्ट कुछ पैसा निकाल लेते हैं, फॉर एग्जांपल एट्टी थाउजेंड बिजनेस में प्रॉफिट हुआ तो आपने एज ए ड्राइंग के तौर पे बीस हजार निकाल लिया। अब जो बीस हजार निकालोगे उस पर आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इसलिए ये बोलता है drawing against profit means drawing by a partner against his और her expected shares of profit for the year. Drawing against profit is debited to drawing account, not to capital account. Because जो कैपिटल से पैसा निकाला है वो डेबिट हम किस में करेंगे, कैपिटल अकाउंट में। बट जो अगेंस्ट उसने प्रॉफिट निकाला है वो हम ड्राइंग अकाउंट में शो करते हैं, ना कि वो कैपिटल अकाउंट में शो करते हैं। ये बहुत ध्यान से सोचना और पढ़ना, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये आपको डिफरेंस नहीं पता इन दोनों में तो आप हमेशा क्वेश्चन गलत करने वाले हो, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि आपको करना क्या है। ठीक है, जो ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल होती है उसको डेबिट करना है कैपिटल अकाउंट में, और जो ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट होती है उसे हमें करना है डेबिटेड टू ड्राइंग अकाउंट। ठीक है, क्योंकि जो ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल है वो कैपिटल के अगेंस्ट है, और जो ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट है वो अगेंस्ट एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, कितना फायदा होने वाला है आने वाले टाइम में। इसलिए हम ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल को रिड्यूस कर देते हैं कैपिटल से, और ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट को रिड्यूस कर दे, उसको रिड्यूस नहीं करते, उसको शो करते हैं हम ड्राइंग अकाउंट में। ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, सो हम नेक्स्ट एक आपको और डिफरेंस बताता हूँ। ठीक है, आपने टॉपिक पढ़ा होगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन दोनों का डिफरेंस आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप कंसीडर करोगे, जब भी आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालोगे तो आपको कंसीडर करना है Drawing against capital, because capital कम हो जाती है, जब वो कैपिटल से पैसा निकालेगा तो कैपिटल कम हो जाएगी, आपको इतना कम इंटरेस्ट देना है उसको जितनी उसने ड्राइंग कर ली होगी। बट ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट में आप interest on capital full amount पे चार्ज करोगे, because उसने अगेंस्ट कैपिटल नहीं किया, उसने सु-, बोला था कि मेरा इतना प्रॉफिट होगा इसलिए मैं उस प्रॉफिट से मैं कै-, ड्राइंग ले रहा हूँ, मैं अपनी कैपिटल से नहीं ले रहा हूँ। उस सिचुएशन में आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में उसकी कोई डिडक्शन नहीं देनी, जितनी उसकी होगी कैपिटल उस पर आपको इंटरेस्ट देना होगा। I think आपको थोड़ी सी क्लैरिटी आ चुकी होगी अब। सो नेक्स्ट आता है हमारा calculation of interest on drawing. अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को कैलकुलेट कैसे करेंगे? पहले तो इससे पहले हमें समझना है कि ड्राइंग भी कितने टाइप की होती है। पहली एक ड्राइंग होती है इरेगुलर ड्राइंग, एक होती है रेगुलर ड्राइंग। जो इरेगुलर ड्राइंग होती है वो सेम अमाउंट विड्रा और different amount at irregular periods. वो बोलता है कि ऐसी अमाउंट जो आप सेम अमाउंट अगर विड्रॉन करते हो, अगर डिफरेंट करते हो एट इरेगुलर इंटरवल्स का मतलब क्या होता है, दो-दो महीने के बाद, चार महीने के बाद, छः महीने के बाद, सात महीने के बाद, मतलब कोई फिक्स टर्नओवर नहीं है, सेम इंटरवल्स नहीं है, इंटरवल्स, इंटरवल्स चेंज होती रहेंगी और अमाउंट भी डिफरेंट हो सकता है। और रेगुलर में क्या होगा, उसमें ड्राइंग का अमाउंट सेम रहेगा और रेगुलर इंटरवल्स रहेंगे। इसका मतलब फॉर एग्जांपल अगर वो पहली अप्रैल को पैसा निकालता है अप्रैल के मंथ में, वो मई के भी पहली तारीख को ही विड्रॉन करेगा और सेम अमाउंट करेगा। अप्रैल में अगर वन थाउजेंड विड्रॉन कर रहा है वो मई में भी वन थाउजेंड ही करेगा, उसका अमाउंट डिफरेंस नहीं करेगा। सो, अभी क्या होगा, देखो इरेगुलर ड्राइंग आ गया और रेगुलर ड्राइंग आ गया। अभी हम एक ही टाइप के मेथड से तो दोनों कैलकुलेट नहीं कर सकते because drawing are different, so you have to follow different formulas. So there are the two methods of calculating interest on drawing. One is the product method, another is average period method. So हम फर्स्ट डिस्कस करने वाले हैं प्रोडक्ट मेथड, जिसमें when the un unequal amount is withdrawn at a different dates, जब आपका अमाउंट डिफरेंट होगा और डिफरेंट डेट्स को विड्रॉन किया जाएगा। इसके अंदर भी दो टाइप के मेथड्स आते हैं हमारे पास, एक सिंपल मेथड है और एक प्रोडक्ट मेथड है। हम बहुत अच्छी ब्रीफली तरीके से आपको समझाऊंगा, जिसको अभी तक ये टॉपिक में बहुत सारा डाउट रहता था, आज के बाद उसके माइंड में ये डाउट नहीं रहेगा, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। सो, आपको एक छोटा सा काम है, सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर आप कर दीजिए, आपके फ्रेंड्स को हेल्प हो जाएगी, आपके फ्रेंड्स को क्लियरिटी हो जाएगी कंसेप्ट की, इससे अच्छा आपके लिए कुछ नहीं है। और सो, हम इसका एक सिंपल फार्मूला होता है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का, equal to total of product into rate of interest upon hundred into one by twelve और वन बाई थ्री सिक्सटी फाइव। ये थोड़ा सा आपको बाद में समझाऊंगा, ये एक सिंपल फार्मूला होता है, इसी से ही आप इंटरेस्ट निकाल सकते हो। सो, पहले हम डिस्कस करते हैं सिंपल मेथड।
आपको ये सामने दिख रहा है पिक्चर में, आपको बोला हुआ है फिफ्टीन परसेंट पर एनम आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालना है। आपको डेट्स भी दी हुई हैं, आपको अमाउंट्स भी दिया हुआ है। सो हम क्या करेंगे, एक प्रोसीजर फॉलो करते हैं इसमें। वो प्रोसीजर क्या है, कॉलम्स बन जाएंगे date, amount, number of month up to thirty first March two thousand twenty one and interest at the rate of fifteen percent. देखो उसने फर्स्ट ड्राइंग की फर्स्ट मई को हम लिख देंगे डेट, सेकंड की उसने फर्स्ट अगस्त को वो भी लिख देंगे, थर्टी सितंबर को, थर्टी फर्स्ट जनवरी को एंड थर्टी फर्स्ट मार्च को। अमाउंट है two thousand, five thousand, two thousand, six thousand and two thousand. Number of month up to thirty first March two thousand twenty one, इसमें आपको कंफ्यूजन लग रही होगी बिकॉज आपको सबको पता है हमारा अकाउंटिंग का अकाउंटिंग ईयर कहाँ से स्टार्ट होता है, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च में। ठीक है, आपको पता है बाकी वालों का जो ईयर स्टार्ट होता है वो फर्स्ट जैन से होता है, बट एक अकाउंटिंग का अकाउंटेंट का ईयर कब स्टार्ट होता है, फर्स्ट अप्रैल को, और इसका ईयर कब खत्म होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को। इसलिए आपको ये ध्यान में रखना है। सो, जब उसने फर्स्ट ड्राइंग की फर्स्ट मई को, कितने देर तक उसने पैसा अपने पास रखा, देखिए साल हमारा खत्म हो रहा है इकतीस मार्च को, तो उसने इकत-, फर्स्ट मई से इकतीस मार्च तक अपने पास पैसा रखा, तो इलेवन मंथ हो चुके हैं उसके पास। तो जब इलेवेंथ मंथ उसके पास ये पैसा पड़ा हुआ हो गया तो हम उस पर कितना महीने का चार्ज करेंगे, इलेवेंथ मंथ का करेंगे। तो स्टार डाल के जो मैंने टू सेवेंटी फाइव लिखा हुआ है, नीचे आ जाइए। फार्मूला क्या रहेगा, उसने कितना पैसा निकलवाया, टू थाउजेंड। कितने परसेंट रेट था interest on drawing, fifteen percent, fifteen upon hundred. कितने देर के लिए पैसा हमारे पास उस बंदे के पास रहा, इलेवन मंथ के लिए। और टोटल कितने मंथ होते हैं एक साल में, twelve month, eleven by twelve. So इसको कैलकुलेट करके आपका निकल गया टू सेवेंटी फाइव। ऐसे ही आपको जो डिफरेंट अमाउंट दिए हुए हैं five thousand, two thousand, six thousand, two thousand, जितने जितने देर के लिए आपने उस, उसने अपने पास पैसा रखा, आपको इतने इतने देर का इंटरेस्ट निकालना और टोटल इंटरेस्ट निकाल के शो कर देना है। जो ग्रीन पेन से, अ, बॉक्स में लिखा हुआ है वन जीरो सेवन फाइव कि उसका टोटल इंटरेस्ट कितना बना, एक हज़ार पचहत्तर रुपये। ये था हमारा सिंपल मेथड। और प्रोडक्ट में हम क्या करेंगे, अब इसका प्रोडक्ट ले लेंगे। प्रोडक्ट में क्या करेंगे, डेट, अमाउंट और number of month up to इधर तक सेम रहेगा। प्रोडक्ट में हम क्या करेंगे, अमाउंट को मल्टीप्लाई करेंगे नंबर ऑफ मंथ से। तो देखो मैंने मल्टीप्लाई करके देखा है, two thousand into eleven twenty twenty two thousand, five into five thousand into eight forty thousand, two thousand into six twelve thousand, six thousand into two twelve thousand and two thousand into zero. अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये जीरो कैसे आ गया, ये हमें समझ नहीं आया। ये जीरो कैसे आया? हमारा ईयर कब स्टार्ट होता है, फर्स्ट अप्रैल को, खत्म कब होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को। तो ये इस बंदे ने थर्टी फर्स्ट मार्च को ड्राइंग किए, बताइए कितने देर के लिए उसके पास पैसा रहा उस साल में।
ज़ीरो डेज़ के लिए। उसके पास एक दिन के लिए भी पैसा नहीं रहा, इसलिए मैं इसको ज़ीरो कंसिडर करूंगा। इसका प्रोडक्ट आएगा 86,000, मल्टीप्लाई करेंगे fifteen upon hundred into one by twelve. आपको सबको ध्यान में आ रहा होगा कि वन बाई ट्वेल्व क्यों लेंगे, इसमें ये ऐसा क्या इशू है कि वन बाई ट्वेल्व लेंगे, क्योंकि हम इसमें प्रोडक्ट ले चुके हैं। जब हम प्रोडक्ट कंसिडर कर चुके होते हैं तो उसमें हमें करना क्या है, सिर्फ एक महीने का इंटरेस्ट निकालना है ओवरऑल अमाउंट का, प्रोडक्ट का, तो हम सेम अमाउंट में पहुंच जाएंगे जैसा हमने सिंपल मेथड में किया था। देखो दोनों को कैलकुलेट करके amount is both are, both amounts are same, 1075 and 1075। I think आपको ये प्रोडक्ट मेथड अच्छे से समझ आ चुका होगा। आपको ऐसा ही फर्दर क्वेश्चंस करते रहे हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरीज रहती हैं, आपको कोई भी चीज़ समझ नहीं आ रही है, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और मैं आपको इसकी क्लैरिटी करवा दूंगा। सेकंड हमारा मेथड रहता है एवरेज पीरियड मेथड। इसके लिए आपको पहले दो चीज़ें याद रखनी है। जो हमने पहला मेथड किया उसमें irregular amount and irregular periods में हमने अमाउंट कैलकुलेट किया इंटरेस्ट का। देखो जिसने 1 अप्रैल को किया, 30 मई को किया, उसमें देखो कितना ज़्यादा डिफरेंस आ रहा था, अनइक्वल डिफरेंस। तो अब हम जो मेथड करने वाले हैं एवरेज पीरियड मेथड, इसमें क्या होगा, दो चीज़ें आपकी सिमिलैरिटी रहनी चाहिए। एक, the amount of drawing is uniform, जो उसने अमाउंट निकाल रहा है, फॉर एग्जाम्पल हर साल में 1000 निकाल रहा है तो हर महीने में उसको 1000 ही रहना चाहिए, इरेगुलर नहीं होना चाहिए। अगर वो इरेगुलर हो जाता है तो आपको सिंपली आ जाना है फिर से प्रोडक्ट मेथड पे, वो मेथड यूज करके आपको इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। सेकंड आपकी जो इंपॉर्टेंट कंडीशन है, time intervals between the two drawing is also uniform. और जितना ड्राइंग करेगा, फॉर एग्जाम्पल 1 मई को कर रहा है तो 1 जून को दूसरी ड्राइंग हुई होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक ड्राइंग 1 मई को हो रही है, अगली 30 जून को हो रही है। ऐसा आपको वो अनइक्वल इंटरवल्स हो जाएंगी, आपको इंटरवल्स भी कैसी रखनी है, सेम। तो इसका फार्मूला क्या होता है, interest on drawing equal to total drawing into rate of interest upon 100 into average period upon 12। ठीक है, अभी आपको मेनली समझने हैं एवरेज पीरियड। इसमें बहुत सारी सिचुएशंस होती हैं, मैं आज आपको दो ही सिचुएशन करवाने वाला हूं because video लंबा बन जाता है, आपको कंसेप्ट क्लैरिटी नहीं रहती, इसलिए हम छोटे-छोटे वीडियोस में आपको मैं कोशिश करूंगा कि हर एक चीज़ समझा दी जाए, आपको कोई भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का डाउट ना रहे, आपको कहीं से भी कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आप आराम से सॉल्व कर सको। सो एवरेज पीरियड का फॉर्मूला होता है month left after first drawing add month left after last drawing divided by 2। ठीक है, हम लेंगे दो सिचुएशंस, दो सिचुएशंस में हम क्लैरिटी लेके आते हैं कि ये कैसे निकलेगा एवरेज पीरियड। तो सिचुएशन 1 पे आते हैं, Partner withdraw fix amount in the beginning of every month. देखो दोनों कंडीशन फॉलो हो रही है ना, बंदा बोल रहा है कि एक पार्टनर है वो फिक्स अमाउंट विड्रॉ करता है बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ। देखो टाइम इंटरवल भी सेम है। देखो अगर फर्स्ट अप्रैल को करेगा तो नेक्स्ट वाली ड्राइंग वो फर्स्ट मई को करने वाला है, अगर वो फर्स्ट मई को करेगा नेक्स्ट फर्स्ट जून को करेगा। देखो intervals are same and the amount is fix, तो आपको पता चल गया कि इधर हम लगा सकते हैं average period method. So first case में हम एवरेज पीरियड कैसे निकालेंगे, तो आ जाइए, जब वो पार्टनर क्या कर रहा है हर बिगनिंग के पहले दिन, ठीक है, मंथ के बिगनिंग के पहले दिन वो ड्राइंग, ड्राइंग कर ले रहा है, तो देखो हमारा ईयर कब स्टार्ट होता है, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च। तो वो ड्राइंग का पीरियड क्या बन जाएगा, first April, first May, first June, first Juलाई, first August, first September, first October, first November, first December and first Jan, first Feb and first March. तो आपको एवरेज पीरियड कैसे निकालना है, month left after first drawing. तो देखो उसने फर्स्ट ड्राइंग कब की थी, आपके सामने लिखा हुआ है फर्स्ट अप्रैल को, beginning of every month, starting के पहले दिन पे ड्राइंग कर दी। देखो अगर उसने फर्स्ट अप्रैल को ड्राइंग किया हुआ था तो पीछे कितने मंथ बच गए हैं, मेरे हिसाब से तो सारे बच रहे हैं। देखो मंथ के फर्स्ट डेट पे अगर कोई बंदा ड्राइंग कर रहा है तो सारे के सारे ट्वेल्व के ट्वेल्व मंथ बच गए। और उसकी नेक्स्ट फार्मूले में बोलता है ऐड करो month left after last drawing. तो देखो लास्ट ड्राइंग उसने कब की, फर्स्ट मार्च को। तो मार्च के बाद हमारा ईयर कब खत्म होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को। तो कितने महीने बचे, I think एक ही महीना बचता है। तो twelve plus one upon two करोगे तो सिक्स एंड हाफ मंथ, जो आपका पीरियड एवरेज पीरियड आ जाएगा सिक्स एंड हाफ मंथ आ जाएगा पहली सिचुएशन में, ठीक है। और जो सेकंड सिचुएशन रहती है, if the partner withdraw fix amount at the end of every month, ठीक है। अभी वो क्या कर रहा है, अमाउंट फिक्स है और इंटरवल भी आपके फिक्स है, end of every month. And कब होगा, thirty April, thirty first May, thirty June, thirty first Juलाई, thirty first August, thirty September, thirty first October, thirty November, thirty one December, thirty one Jan, twenty eight February and thirty first March. Okay, average period कैसे निकालेगा, अगर उसने फर्स्ट ड्राइंग थर्टी अप्रैल को की है तो पीछे कितने महीने बच गए, I think इलेवन मंथ बच गए, because अप्रैल को काउंट नहीं कर पाओगे क्योंकि वो लास्ट दिन कर रहा है, थर्टी अप्रैल को कर रहा है, तो उसको काउंट नहीं कर पाओगे, इलेवन आ गया। Time left after last drawing, last drawing उसने कब की, थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो हमारा ईयर कब खत्म होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो कितने महीने बचे, zero. Eleven plus zero upon two करोगे तो फाइव एंड हाफ मंथ आपका एवरेज पीरियड आ जाएगा। I think आपको ये जो मैंने आज छोटा सा टॉपिक करवाया है आपको अच्छे से क्लैरिटी इसकी हो गई होगी। अगर आपको अच्छे से क्लैरिटी हो गई है तो बाकी बच्चों से प्लीज़ शेयर कीजिए इस वीडियो को, because आपको ऐसे ही छोटे-छोटे कंसेप्ट से इंट्रोड्यूस करवाता रहूँगा मैं।
क्योंकि देखो, अगर एक चैप्टर होता है उसके अंदर छोटे छोटे से कंसेप्ट्स होते हैं, अगर वो आपको छोटे छोटे कंसेप्ट्स ग्रैब कर लोगे तो आपके लिए बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स बड़ी इजीली सॉल्व हो जाएंगी। अगर वो प्रॉब्लम बड़ी है तो वो छोटी छोटी प्रॉब्लम से ही एक बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। अगर आपको छोटी छोटी प्रॉब्लम को सुलझाना स्टार्ट कर दोगे तो आपको बड़ी प्रॉब्लम आराम से आपको कैप्चर कर पाओगे। अगर कैप्चर करोगे तो आपके अच्छे से सोल्यूशंस निकल के आ जाएंगे, सोल्यूशन आएंगे तो आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। ठीक है, कंसेप्ट्स के बिना आप क्वेश्चन नहीं कर पाओगे क्योंकि क्रैम करके आप कुछ नहीं कर सकते। क्वेश्चन वो किसी भी तरह से टिल्ट कर सकता है, तो क्वेश्चन टिल्ट ना हो पाए उसके लिए आप कंसेप्ट अच्छे से सीखते रहिए। तो बने रहिए कॉमर्स प्लेटफॉर्म के साथ। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को subscribe, JKSSB finance account assistant की तैयारी कर रहे हैं उनको बताइए, because वो इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस रहेंगी। नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के बच्चों को दीजिए ये वीडियोस, वो देखेगा, उसको भी थोड़ी कंसेप्ट क्लैरिटी रहेगी। अगर आपको कोई भी टॉपिक नहीं समझ आ रहा, कोई भी टॉपिक आप मेरे को बता दीजिए, मैं आपके लिए स्पेशल वीडियोस बना दूंगा उसके ऊपर, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को देखोगे, आपको कंसेप्ट क्लैरिटी रहेगी। तो कंटिन्यूस टू बी कंटिन्यू ये वीडियो रहेगी हमारी। कल नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी, इसका पार्ट सेकंड, फिर पार्ट थर्ड, फिर आपका ये interest on partner's Drawings पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। अगर आप क्वेश्चन बोलते हो कि सर क्वेश्चन शेयर किए जाएं हमारे साथ, आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस कीजिए, तो मैं आपसे क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, आप comments बॉक्स में बता दीजिए अगर कोई इस वीडियो में थोड़ी सी आपको लगता है सर ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं किया, तो मैं ऐसा करने की पूरी कोशिश करूँगा। So thank you.